आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे gande kokur कैसे बना सकते हैं। ये एक spicy chicken curry होती है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, तो पूरी रेसिपी देखिएगा ज़रूर। हमने यहाँ पे एक पूरा chicken लिया है जिसको हमने प्रॉपरली वॉश किया है, क्लीन किया है। प्याज हमने लिए हैं आधा किलो या सात आठ प्याज तक, और हमने मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है कुकिंग के लिए। तो सबसे पहले हमने एक पैन में हल्दी डाली है लेदर एक चम्मच तक, और इसको उबालने देंगे और फिर हम इसमें डाल देंगे chicken, क्योंकि chicken को एक उबाल हल्दी वाले पानी में देते हैं। तो ये देखिए, तो इसमें इसको लिड से कवर करेंगे और वेट करेंगे इसके उबलने का। तो ये जब इसमें फर्स्ट बॉयल आ जाएगा फिर आप ये पानी फेंक देंगे और chicken को वॉश करके रखेंगे। मस्टर्ड ऑयल लिया हमने दूसरी सेपरेट पैन में। तो जब ये गर्म हो जाएगा और उसकी स्मोक निकल जाएगी फिर chicken पीसेस को हम फ्राई करेंगे इसमें। तो chicken जो हमने हल्दी वाले पानी से निकाल के वॉश करके रखा था वो अब हम फ्राई करेंगे मस्टर्ड ऑयल में या कशुर तेल। तो आप केयरफुली इसको अच्छे से फ्राई कीजिएगा। यहाँ पे हमें chicken को ब्राउन कलर का फ्राई करना है। ये देखिए, हर एक chicken पीस को ऐसे आप फ्राई करके रख देंगे। अब हमने यही मस्टर्ड ऑयल लिया है एक प्रेशर कुकर में, जितना आप खाते हैं उतना, और डाल दिया है एक छोटी चम्मच ज़ीरा का ज़्यूर, एक दालचीनी की स्टिक, दो बड़ी इलायची या बुडल, तीन छोटी इलायची निचल, दो लौंग रंग। थोड़ा सा आप इन स्पाइसेस को ऑयल पे सौते करेंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे चॉप किए हुए प्याज, अनियंस। जैसा कि मैं बोल चुकी हूँ ये सात से आठ प्याज है या आधा किलो तक। नमक डाल देंगे एक छोटी चम्मच ताकि जो प्याज है वो जल्दी फ्राई हो जाए। तो प्याज आपको गोल्डन ब्राउन भी नहीं करने हैं, बस थोड़े से कैरामलाइज करने हैं। और इसमें हम डाल रहे हैं गार्लिक का पेस्ट एक छोटी चम्मच। इसकी ट्रिक यही है कि प्याज को आपको बिल्कुल भी ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। हल्का सा पानी ऐड करने के बाद हम डाल देंगे दो छोटी चम्मच लाल मिर्च के पाउडर या वज़ल मिर्च वांगन। तो जब हम प्याज को ज़्यादा फ्राई नहीं करते हैं तो वो कैरामलाइज होने के बाद बहुत ही अच्छा फ्लेवर देते हैं आपकी करी में। तो प्याज जब आपको लगे कि बस हल्का सा फ्राई होने लगे हैं तब आप इसमें पानी और स्पाइसेस डालेंगे। अब डाल देंगे हम हल्दी या लेदर दो छोटी एक छोटी चम्मच, फेनल सीड पाउडर या बादियान कश्मीरी में एक छोटी चम्मच, जिंजर पाउडर या कश्मीरी में शौंठ आधी छोटी चम्मच। अच्छे से आप सारे स्पाइसेस को मिक्स करेंगे प्याज के साथ, ये देखिए, और वेट करेंगे ऑयल निकलने का। और फिर आप इसमें ऐड कर देंगे हमने जो फ्राई करके रखा था chicken वो। तो जो chicken इसमें ऐड करेंगे फिर आप chicken को भी थोड़ा सा फ्राई होने देंगे प्याज और स्पाइसेस के साथ। यहाँ पे देख सकते हैं आप कि इस स्टेज पे भी खाने के लायक है और बहुत टेस्टी बनता है। अब हम इसमें डाल देंगे पानी, जितना कि वो chicken को कवर करेगा उतना। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा वरना करी अच्छी नहीं बनेगी। नमक इस स्टेज पे आप एडजस्ट कर सकते हैं कितना आप डालेंगे।
अब हम मिक्स करेंगे हल्का सा इसको और फिर हम प्रेशर कुकर की लिड बंद करेंगे। इसको हम कुक करेंगे तकरीबन दो से तीन विसल्स तक और फिर ओपन करेंगे लिड चेक करने के लिए। तो ये देखिए, तीन विसल्स के बाद हम लिड ओपन कर रहे हैं और जो हमारा गंड kokor है वो तैयार है। आप देख सकते हैं कलर कितना अच्छा आया है मिर्ची तेल पे फ्राई करने की वजह से और करी भी कितनी टेस्टी है। आप ये ज़रूर कीजिएगा रेसिपी सेम वे में ट्राई और इसको हॉट राइस के साथ खाया जाता है। I am sure आपको बहुत पसंद आएगा ये। ये बहुत ही सिंपल और इजी वे है दिखाने का। अपना फीडबैक ज़रूर सेंड कीजिएगा हमारे फेसबुक और Instagram page Kashmir food fusion पे और इस वीडियो को ज़रूर थम्स अप कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं हम कोई और रेसिपी आपके लिए बनाएं तो आप वो भी ज़रूर कमेंट्स में लिखिएगा और ये रेसिपी ज़रूर आप ट्राई करके हमें फ़ीडबैक सेंड कीजिएगा।